आप सभी प्रिय दर्शकों का स्वागत है। दोस्तों, अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कीजिए और साथ-साथ में बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा ताकि आपको रियल टाइम नोटिफिकेशन मिलते रहें। हम बात करेंगे Tata Motors की। इंडिया के बिग बुल राकेश झुनझुनवाला ने डीवीआर में और पोजीशन बढ़ा रहे हैं। ये एक बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है रिटेल निवेशकों के लिए। तीन बढ़िया खबर लेके आए हैं आपके लिए Tata Motors के बारे में। बाय कीजिए और होल्ड रखिए। इस स्टॉक को हमने 80 के भाव से खरीदवाया है अपने चैनल पर। देखिए, यहां पर जो सबसे बड़ी न्यूज आई है वो है जेएलआर का अपडेट। जेएलआर ने कहा है जो सेमीकंडक्टर की शॉर्टेज चल रही है वो half year, second part of the half year financial year 2022 में खत्म होने की उम्मीद लगा रहे हैं और ग्रेजुअली यहां पर सप्लाई जो है इंप्रूव होएगी पूरे क्वार्टर में। तो अगले क्वार्टर में यहां पर एक्सपेक्टेड है जो कि मोमेंटम रहा, चल रहा है यहां पर, वो अब probably getting over from the semiconductor part. Competitive position की बात की जाए, इंडिया में अगर हम बात करें तो मारुति का ईवी प्रेजेंस नहीं है अभी और काफी लोगों को इसका इंपैक्ट पड़ रहा है मारुति में। अगर हम धनतेरस की बात करें जो दिवाली का एक ऑस्पिशियस समय होता है, मारुति की सेल्स डाउन है वर्सेस अगर Tata Motors की बात करें तो उसमें 94% का इजाफा हुआ है। यहां पर टोटल 94% का इंक्रीमेंट हुआ है, मारुति नीचे जा रही है। तो ये समझिए जो मारुति ने एक होल सोल ओनरशिप बनाई हुई थी पैसेंजर व्हीकल में, वो अब डोमिनेट हो रही है Tata Motors की तरफ से। ओवरऑल डिमांड इलेक्ट्रिक व्हीकल्स की बहुत ज्यादा है, ग्रोथ फिनोमिनल है और यहां पर टैक्स एडवांटेज दे रहे हैं कई स्टेट्स ने, इंक्लूडिंग ओडिशा, यहां पर टैक्स बेनिफिट का अनाउंसमेंट कर दिया, जिसके चलते हुए ये और भी तेजी से बढ़ेगा यहां पर। तो इसके चलते हुए ये स्टॉक एक मल्टी बैगर है आपके लिए, आपको अपने पोर्टफोलियो में जरूर ऐड करना चाहिए। Please consider financial adviser. अगर हम बात करें यहां पर फाइनेंस मिनिस्टर ने भी Tata Motors को हेल्प करने की बात की है और टैक्स को और फर्दर इंसेंटिव कर रहे हैं। This is a very good news ताकि स्टेट्स और फर्दर इसको करें। और दिवाली के ऑफर में Tata Motors का बहुत बढ़िया योगदान रहा है, जो लोग अपने कई सालों से सेल्स नहीं कर पाए वो यहां पर कर रहे हैं। तीसरी और सबसे महत्वपूर्ण खबर, इन्होंने 4 साल का MoU, Memorandum of Understanding sign किया है Equitas SFB, small finance business, जिसमें आपके small commercial vehicle को ऑफर करते हैं और यहां पर इनके पास 300 से ज्यादा सेल्स पॉइंट है, उन सब पर Tata Motors के साथ इन्होंने टाई अप किया है। एंड they said, Rohit ji ने कहा है, उनके जो सीनियर प्रेसिडेंट है, कि they are very excited to the association with Tata groups, in particular Tata Motors, ताकि कस्टमर की नीड को फुलफिल किया सके। चैनल का रेफरल ध्यान रखिए, आपकी वेल्थ को प्रोटेक्ट करने के काम आएगा। और अगर हम इसका टेक्निकल व्यू देखें तो 500 रुपए के पार हो गया है आज भी ये शेयर 501 रुपए पर। और देखिए मैकडी ने जो यहां पर सेल सिग्नल जनरेट किया था उसका मोमेंटम आज ग्रीन हो गया, तो ये पॉजिटिव टेरिटरी में आना शुरुआत हो गया। बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी थी। यहां पर सुपर ट्रेंड अभी भी बाय सिग्नल दिखा रहा है, आरएसआई का लेवल 67 है, तो अभी भी और ऊपर जा सकता है। यहां पर बुलिंजर बैंड के मिड लेवल पर आ गया है, यहां से बाउंस बैक दिखाना बहुत अच्छा है। और सबसे पहला टारगेट अब इसका 650 रुपए का रहेगा शॉर्ट टर्म के लिए, चाहे तो अपने पोर्टफोलियो में ऐड कर सकते हैं। अगर हमारे साथ जुड़ना है तो मिल रहा आपकी चार वीडियो प्रोसेस। जय हिंद, भारत, बाय गाइस।